नमस्कार, आप देख रहे हैं AB STAR NEWS, मैं हूं दिवाकर विक्रम सिंह। पाकिस्तान के नए शाह शरीफ होंगे। जी हां, shahbaz sharif पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बन चुके हैं और अब एक बार फिर नए कश्मीर राग के साथ वो पुराने पाकिस्तान की ओर अपने 22 करोड़ आवाम को लौटाने का आह्वान भी कर चुके हैं। एक नाटकीय घटनाक्रम के तहत आज जिस तरीके से नेशनल असेंबली में जाते-जाते इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ पार्टी के सदस्यों ने पूरी तरीके से उन्हीं बातों को दोहराया जो लगभग एक पखवाड़े पहले राष्ट्र के संबोधन और इस्लामाबाद के जलसा के माध्यम से इमरान खान ने कहने और बताने की कोशिश की। एक बार फिर प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बनाए गए विदेश मंत्री जो इमरान खान के साथ पिछले साढ़े तीन सालों से काम कर रहे थे, उन्होंने फिर कहा कि पुराने पाकिस्तान की ओर आवाम लौट तो रही है, लेकिन आने वाले समय में मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि गुर्बत से निकालने और आत्मसम्मान और स्वाभिमान के साथ पाकिस्तानियों का कद पूरी दुनिया में ऊंचा उठाने के लिए साढ़े तीन साल से अधिक समय तक इमरान खान लड़ते रहे, जूझते रहे और साथ ही साथ अमेरिका सहित दुनिया के उन तमाम देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ आंखों में आंखें डाल करके बात किया करते थे। हालांकि इसके साथ ही उन्होंने एक बार फिर कहा कि विदेशी साजिश के खातिर इमरान को सत्ता से हटना पड़ा, लेकिन आवाम इस बात को याद रखे कि उसे पुराना पाकिस्तान चाहिए या जिस नए पाकिस्तान की ओर आवाम बढ़ चुका था उसे आगे जाना है। अर्थात आने वाले चुनाव की पूरी तैयारी नेशनल असेंबली में नाटकीय घटनाक्रम के तहत एक बड़े डिबेट के साथ जिस तरीके से कुरैशी ने पूरी बात कहने और बताने की कोशिश की, हालांकि उसका कोई फर्क नहीं पड़ा और 174 वोट समर्थन में पड़े shahbaz sharif के। और एक बड़ी बात है कि नेशनल असेंबली में ही प्रधानमंत्री का बाकायदा चुनाव हुआ और अब ये बड़ी खबर है कि shahbaz sharif चुनाव में विजयी घोषित किए गए हैं और एक घटनाक्रम के तहत पाकिस्तान की कमान अब उनके हाथ में आ चुकी है, वो भी पूरे तरीके से संवैधानिक प्रावधानों के तहत। नए प्रधानमंत्री के रूप में nawaz sharif के भाई shahbaz sharif, जो अब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के रूप में बाकायदा अपना पद ग्रहण कर चुके हैं और पीटीआई ने शाह मसूद कुरैशी को पीएम का उम्मीदवार जरूर बनाया था, लेकिन एक डिबेट के बाद उनके सहित सभी पीटीआई के सदस्यों ने नेशनल असेंबली का बहिष्कार कर दिया और इससे तय हो गया कि shahbaz sharif प्रधानमंत्री जो संयुक्त विपक्ष के उम्मीदवार थे वो बन गए। तो प्रधानमंत्री बनने के बाद उनकी प्रायोरिटीज बहुत कुछ हो सकती हैं। उन प्राथमिकताओं में पाकिस्तान जिस तरीके से इन्फ्लेशन का सहारा, जिस तरीके से उनको इन्फ्लेशन कम करने का एक बड़ा चुनौती का सामना करना पड़ेगा, एक ये बात, और दूसरी कि पाकिस्तान की विदेश नीति पर जिस तरीके से इमरान ने कुठाराघात किया है उसको समाप्त करके और पाकिस्तान के रिलेशंस को दुनिया के तमाम देशों के साथ बनाने की एक बड़ी चुनौती होगी। और साथ ही साथ जिस गुर्बत के दौर से आवाम गुजर रहा है और जो आर्थिक स्थिति है, महंगाई की दर 26% से अधिक बताई जा रही है मौजूदा समय में। हालांकि श्रीलंका जैसे हालात पाकिस्तान के नहीं हुए हैं, लेकिन अब उसे विदेशी कर्ज लौटाने के लिए बहुत कुछ अपने संप्रभुता के साथ प्रकारांतर से आ, या आप कह सकते हैं इनडायरेक्ट तरीके से समझौता करना पड़ रहा था, वो चुनौती भी shahbaz sharif के सामने होगी। हालांकि उनकी कोई इस तरीके की अनुभव की जहां तक बात है, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि वो पूरी तरीके से मुश्किल दौर में पाकिस्तान को आ, कमान संभालते हुए निकाल पाएंगे, क्योंकि वो पहली बार प्रधानमंत्री बने हैं। लेकिन nawaz sharif के भाई हैं और साथ ही साथ राजनीति के माहिर खिलाड़ी माने जाते हैं, और साथ ही साथ जिस तरीके का गठबंधन और संयुक्त विपक्ष एक ताकत के रूप में उभर के आया, उसमें shahbaz sharif की एक समन्वयक के रूप में फजलुर रहमान के साथ एक बड़ी भूमिका बताई जाती रही है। और इमरान खान के हर रणनीति को फेल करने के लिए बराबर shahbaz sharif पूरी तरीके से सक्रिय रहे, उसमें उन्हें सफलता मिली। बताया यह जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े नेता और बेनजीर भुट्टो के पुत्र और जरदारी के पुत्र और भुट्टो के नवासे बिलावल भुट्टो विदेश मंत्री बनाए जा रहे हैं, ये भी खबर है। और वो बनेंगे या नहीं ये इसलिए कि वो अंग्रेजी दा हैं, लेकिन पाकिस्तान की अंदरूनी राजनीति को बेहतर तरीके से समझने लगे हैं। और जिस तरीके से पिछले एक सालों के दौरान मूवमेंट चलाया गया इमरान की रणनीतियों के खिलाफ, उसमें बिलावल भी बहुत बड़ी भूमिका अदा करते रहे। तो बताया यह जा रहा है कि विदेश मंत्री उनको बनाया जाएगा, क्योंकि एक संयुक्त विपक्ष की एक सरकार है और इसमें बहुत समझौते करने पड़ेंगे। हम आपको बताते चलें कि पीपीपी और पीटीआई नवाज एक दूसरे के घोर विरोधी हुआ करते थे, लेकिन अब एक ऐसा राजनीति का तकाजा है कि दोनों एक साथ हैं और सरकार में साथ हैं। एक मिलीजुली सरकार आप कह सकते हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ पार्टी विपक्ष की भूमिका में रहेगी और सड़क से लेकर के नेशनल असेंबली तक हर एक स्थान पर, हर एक मुद्दे पर इमरान खान जितने भी समय मिलेगा उस समय वो घेरेंगे और प्रदर्शन से लेकर के संसद में, नेशनल असेंबली में वह सवाल उठाए जाएंगे। सवाल यह है कि जो आरोप इमरान खान लगाए हैं संयुक्त विपक्ष के कई नेताओं के ऊपर कि वो अमेरिका से मिलकर के उनकी सरकार को गिराने में बड़ी भूमिका अदा करते नजर आए, क्या उसकी जांच होगी? और अगर नहीं होगी तो इमरान खान ने जिस तरीके से राजनीतिक दांवपेच के तहत संवैधानिक प्रावधानों और जुडिशरी का मजाक उड़ाया है, क्या उसको लेकर के कोई उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, जिसकी बड़ी आशंका है, और उस स्थिति में इमरान खान की गिरफ्तारी भी हो सकती है। लेकिन चूंकि अपने आवाम को बार-बार संबोधित करके वो राष्ट्र नायक बनने की भूमिका में बराबर नजर आए हैं, ऐसे में उनकी गिरफ्तारी कर उनको हीरो बनाने की कवायद शायद संयुक्त विपक्ष के नेताओं और प्रधानमंत्री नहीं करना चाहेंगे। लेकिन राजनीति का जो भी तकाजा होगा मौजूदा परिस्थितियों में, वर्तमान परिस्थितियों में, ऐसा बताया जा रहा है कि आर्मी और आईएसआई भी पूरी तरह से न्यूट्रल हो चुकी थी सारे राजनीतिक घटनाक्रमों को लेकर के। ऐसे में इमरान खान की गिरफ्तारी पर बहुत कुछ बात करने के बाद इस तरीके के निर्णय लिए जा सकते हैं, क्योंकि इमरान खान वहां के नए उम्र के लोगों में बहुत फेमस होते बताए जा रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया के इस दौर में सोशल मीडिया का बेहतर प्रयोग कर पाए हैं इमरान खान। हालांकि संयुक्त विपक्ष भी उसमें पीछे नहीं रहा है, लेकिन जिन आरोपों के जरिए वो अपने आवाम से पिछले एक पखवाड़े से अधिक समय तक बराबर संवाद कायम करते रहे, उसका कुछ सकारात्मक प्रभाव पाकिस्तान के यूथ्स में बताया जा रहा है। और वही यूथ्स सड़कों पर अगर उनके कार्यकर्ता तहरीक इंसाफ पार्टी के सहयोगी बनकर के अगर वो सड़कों पर उतरेंगे तो मौजूदा सरकार जो शरीफ के रिज्यूम में वो आगे बढ़ेगी, उसके सामने मुश्किलें आएंगी, क्योंकि बड़ी चुनौतियां हैं। आवाम को गुर्बत से निकालना है, गरीबी और इन्फ्लेशन एक बड़ी समस्या है, और साथ ही साथ पेंडेमिक जो स्थिति है वो पोस्ट पेंडेमिक में भी बहुत कुछ उनको संभालना है और अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए कड़े निर्णय लेने हैं और कुछ ऐसे आर्थिक सहयोग की दरकार है जो उन्हें विदेश से मिलेगी, विशेषकर चीन और अमेरिका से। क्या अमेरिका उस तरह की बात मौजूदा समय के सरकार से कर सकता है? उसमें shahbaz sharif की क्या भूमिका हो सकती है? बताया यह जा रहा है कि nawaz sharif अब एक बड़े राजनयिक भूमिका में आ सकते हैं। हालांकि अभी इस समय वो लंदन में इलाज करा रहे हैं, लेकिन उनके बहुत जल्द पाकिस्तान लौटने की खबर आई है। हम आपको उसके बारे में भी जानकारी देंगे और पल पल की वो जानकारी देंगे जिसमें nawaz sharif किस तरीके से shahbaz sharif के पीछे एक बड़े राजनयिक भूमिका में आते हुए उनके हर मुश्किलों को कम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि nawaz sharif का एक अनुभव रहा है प्रधानमंत्री के रूप में और खास करके अमेरिका को साधने की कवायद में उनकी भूमिका बड़ी हो सकती है। हालांकि आसिफ अली जरदारी की भी भूमिका बड़ी हो सकती है। उनके बेटे, चूंकि ऐसा माना जा रहा है कि वो विदेश मंत्री बनाए जाएंगे, अगर विदेश मंत्री वो बनते हैं तो उस स्थिति में भारत के साथ उनकी क्या भूमिका होगी, क्या उनके रिश्ते बनाने की जो प्रक्रिया हो सकती है, प्राथमिकता हो सकती है, उस पर नजर रहेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी के जाने के बाद अगर बिलावल भुट्टो विदेश मंत्री बनते हैं और nawaz sharif पर्दे के पीछे रह करके प्रधानमंत्री की भूमिका अदा करते हैं और इलेक्शन से पहले जितने भी कड़े फैसले होंगे उसमें इमरान खान जिस तरीके से कश्मीर नीति पर बहुत कुछ बोलने की कोशिश करते रहे, क्या वर्तमान प्रधानमंत्री shahbaz sharif उस तरह की बात करेंगे और अगर करेंगे तो भारत के साथ संबंध किस स्तर पर आगे बढ़ सकते हैं और जो संवादहीनता दोनों देशों के बीच में है, क्या उस संवाद शुरू करने की या संवाद बनाने की, कायम करने की कोई कोशिश कर सकते हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है। और साथ ही साथ इमरान खान जिस तरीके से हर एक फोरम पर जाकर के कश्मीर नीति पर और कश्मीर का बेसुरा राग अलापते रहे हैं, shahbaz sharif उस राग को किस अंदाज में छेड़ने की कोशिश करते हैं और अगर वो अंदाज होगा तो सीमा पर किस तरीके के तनाव की स्थिति बनती है और आर्मी के साथ किस तरीके से कोऑपरेशन हो सकता है shahbaz sharif का, ये सब बड़ी चुनौतियां होंगी और बड़ी संभावनाएं होंगी कि क्या भारत और पाकिस्तान के बीच संवादहीनता की जो स्थिति है उसको तोड़ने, उस डेडलॉक को खत्म करने की कोशिश shahbaz sharif करेंगे। ये सब वो तमाम बातें हैं जिस पर अब कम से कम साउथ एशिया में विशेषकर भारत और पाकिस्तान के राजनयिकों, विश्लेषकों और तमाम उन राजनीतिज्ञों की नजरें इस पर टिकी रहेंगी। जिस तरीके से पिछले एक पखवाड़े के दौरान पाकिस्तान में राजनीतिक घटनाक्रम चला, जमहूरियत जिस तरीके से तार-तार हुआ, उसके मूल्य जिस तरीके से घटे और घटाए गए, उस प्रक्रिया को कायम करने और वहां के नेशनल असेंबली का जो गौरव है उसको एस्टैब्लिश करने के लिए shahbaz sharif क्या कुछ कदम आगे बढ़ा सकते हैं। और जिस तरीके से वहां की गन्ना नीति, चीनी आयात निर्यात की नीति और गंदम के जिस तरीके से आयात निर्यात पर ढेर सारे सवाल और ढेर सारे डिबेट किए गए कई सदस्यों के माध्यम से और विशेष करके shahbaz sharif की तरफ से, वो भी देखना होगा कि आवाम जो चाहता है क्या नए प्रधानमंत्री ऐसा कर पाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि जितना समय मिला है, अगर 90 दिन के भीतर ये चुनाव होना है तो एक केयर टेकर प्रधानमंत्री के रूप में क्या वो बड़े नीतिगत फैसले ले सकते हैं, और अगर लेने की स्थिति में shahbaz sharif हुए तो क्या आर्मी और आईएसआई उनको खुला छोड़ देगी। हालांकि पिछले एक महीने के दौरान जिस तरीके से इमरान खान ने डायरेक्ट इनडायरेक्ट तरीके से आर्मी, आईएसआई और तमाम उन संस्थाओं को घेरने और उनको अपने कंट्रोल में लाते और ऐसा करने की कवायद करते हमने देखा है। क्या shahbaz sharif उस पुराने पाकिस्तान के तरफ लौटने के दौरान या लौटने के बाद आर्मी और आईएसआई को वही महत्व देंगे जो इसके पहले के शासक दिया करते थे? और जैसा कि माना जाता था कि इस्लामाबाद से नहीं बल्कि रावलपिंडी से नीतियां तय होती हैं, क्योंकि रावलपिंडी में सेना मुख्यालय है और सेना प्रमुख जो चाहते हैं वही होता है और आईएसआई का जो इशारा होता है उसी पर रणनीतियां बनाई जाती हैं। चूंकि नेशनल सिक्योरिटी का एक बड़ा मुद्दा है जिसमें बैरूनी मुल्कों के द्वारा साजिश का मामला सामने लाया गया है, उस नेशनल सिक्योरिटी को लेकर के क्या कोई बैठक हो सकती है, क्या उस मिनट्स पर चर्चा हो सकती है जो 7 मार्च और 8 मार्च के दरमियानी दिन में इस तरीके की बातें इमरान खान की तरफ से कही गई हैं, जो एक बड़ा आरोप है। और अगर इस आरोप में दम है तो नई सरकार के मुखिया उसको सच साबित किया जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो, इस पर क्या कुछ कहते हैं, क्या कुछ बयान देते हैं, या कोई कमेटी बैठाई जा सकती है या जाएगी, ये सब देखना दिलचस्प होगा। और साथ ही साथ 90 दिन के भीतर अगर चुनाव कराना है तो उसके लिए इलेक्शन कमीशन को पूरा सहयोग सरकार की तरफ से देना होगा। और आने वाले समय में दो धुर विरोधी पार्टियां जिस तरीके से एक साथ संयुक्त <clears throat> छतरी के तरह एक संयुक्त भूमिका में आई हैं और एक सरकार के रूप में वो आगे बढ़ रही हैं, क्या आगामी चुनाव में तहरीक इंसाफ पार्टी के खिलाफ ये सभी एकजुट होकर के लड़ेंगे? और अगर लड़ेंगे तो ये मानना होगा कि तहरीक इंसाफ पार्टी के मुखिया और तहरीक इंसाफ पार्टी आज पाकिस्तान में एक बड़ी राजनीतिक हैसियत और रसूख हासिल करने में सफल रही है। और जाते जाते इमरान खान कम से कम एक माह के दौरान तो इतना कुछ प्राप्त कर सके अपने आवाम के संबोधन और जलसों के माध्यम से कि वो अब जब भी चुनाव में जाएंगे तो जनता के बीच में वो लोकप्रिय हो सकते हैं। और अगर उनकी बातों में कुछ दमखम दिखा या उसके कुछ छींटे अब मौजूदा सरकार के मंत्रियों या बड़े नेताओं पर आगे भी पड़े और कुछ अखबार वालों वाले या आप कह सकते हैं खबर नवीसों की तरफ से कुछ ऐसे खोजी स्टोरीज को आगे बढ़ाई जाएंगी और उस पर जांच चलेगी, तो इमरान खान की बातें सच मानती नजर आ सकती है आवाम, और उस स्थिति में इमरान खान देश के हीरो साबित हो सकते हैं। हालांकि जाते जाते भारत के संदर्भ में उन्होंने जो कुछ भी कहा, जो बोलने की कोशिश की, उसके पीछे की रणनीति ये थी कि उनको एक सिंपैथी गेन करना था पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के दिलो दिमाग से, और एक बड़ा उनसे सहयोग प्राप्त करने की उनकी उम्मीदें थीं। उस उम्मीद पर क्या वो खरे उतरेंगे और क्या जनता उनके हर बात से सहमत है, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन जाते जाते भारत को एक खुददार पसंद और खुददार देश का तमगा दे करके उन्होंने विपक्ष को, उस समय वो विपक्ष में थे, आज सरकार में है, shahbaz sharif ने इसकी भी आलोचना की थी और प्रधानमंत्री बनने से पहले ही कश्मीर नीति पर वो बहुत कुछ बोले और बोले वही जो पाकिस्तान का हर एक हुक्मरान बोलता है, और कुछ तरीक कुछ ऐसे मुद्दे पर वो धर्म का सहारा लेते हुए इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस को आगे बढ़ाने या उनको भारत के खिलाफ यूज करने के लिए कुछ बातें वो कहते नजर आए हैं। लेकिन आने वाले समय में इसका फर्क भारत के और पाकिस्तान के संदर्भों में क्या पड़ता है ये भी देखना होगा, और क्या ये कह, कथनी और करनी में अंतर करते हुए कुछ ऐसी बातें करेंगे जिसपे दोनों के बीच कुछ संवाद शुरू हो, हो जाए, क्योंकि इन्हीं के भाई nawaz sharif पर भी बड़ा आरोप इमरान खान जाते जाते लगा चुके हैं कि इमरान खान ने एक साफ साफ कहा है कि nawaz sharif नेपाल में छिप छिप करके प्रधानमंत्री मोदी से मिला करते थे और बहुत कुछ सेट करने की कोशिश वो यहाँ के बिजनेसमैन और राजनीतिज्ञों से करके अपना फायदा उठाना चाहते थे। ये आरोप भी एक बड़ा आरोप है और अगर इसमें कुछ सच्चाई होगी तो shahbaz sharif को बहुत ही मुश्किलों और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, विरोध का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि इमरान खान का बॉडी लैंग्वेज इस बात की तस्दीक है कि अब इमरान खान सड़कों पर उतरेंगे और वहां के नवयुवकों और कामगारों के साथ बेहतर समन्वय और संपर्क कायम करके वो उनको अपने आंदोलन और अपने आंदोलन के मूवमेंट के साथ वो आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और अगर ऐसा होगा तो पाकिस्तान में फिलहाल राजनीतिक स्थिरता की अगर दरकार है तो वो नहीं हो पाएगी, क्योंकि सड़कों पर जब जनता उतरेगी तो विरोध का सामना करना पड़ेगा और विरोध के लिए सुरक्षा बलों का सहयोग और सहारा लेना पड़ेगा। उस स्थिति में वहां पर टेंस स्थिति उत्पन्न होगी, राजनीतिक स्थिरता बरकरार रहेगी, कायम रहेगी। इन्हीं परिस्थितियों में shahbaz sharif अब पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बन तो चुके हैं, लेकिन ढेर सारी चुनौतियां हैं और देखना यह होगा कि चीन और अमेरिका और जिस रूस की खातिर इमरान खान को सत्ता से दूर होना पड़ा, हाथ धोना पड़ा, उस रूस के साथ shahbaz sharif क्या संबंध रखते हैं। और अगर shahbaz sharif रूस से बिल्कुल अलग हो जाते हैं तो उनको अपने दोस्त चीन की नाराजगी झेलनी पड़ सकती है और चीन की नाराजगी अगर सामने आई तो एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो सकती है पाकिस्तान के मौजूदा सरकार के सामने, क्योंकि चीन सीपैक के नाम पर बहुत कम और आसान शर्तों पर बड़ा लोन दे चुका है पाकिस्तान को। और कहा तो यह जाता है कि सीपैक का पूरा इलाका एक तरह से चीन के शासन में है, वहां पर पाकिस्तान सरकार के प्रभुसत्ता नहीं चल पाती। तो इन्हीं परिस्थितियों में जो स्थितियां बन रही हैं उससे इतना तो तय है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नेता और शरीफ गुट के नेता एक साथ फिलहाल इमरान खान के खिलाफ लामबंद होकर के आए हैं। मौलाना फजलुर रहमान जैसे धार्मिक नेता भी अब इस मिलीजुली सरकार का हिस्सा हैं और ऐसी स्थिति में जो आरोप इमरान धार्मिक कट्टरता के संदर्भ में कह चुके हैं उस पर भी बड़ा सवाल उठेगा और उन स्थितियों में कट्टरपंथियों पर लगाम कसने की एक बड़ी जिम्मेदारी होगी। shahbaz sharif को यह सब देखना होगा और अमेरिका नहीं चाहेगा कि वहां पर किसी तरीके से फजलुर रहमान के आने के बाद कट्टरपंथी ताकतें मजबूत हों। हम आपको बता चल, बताते चलें कि एफएटीएफ को लेकर के, जिसमें पाकिस्तान को बहुत कुछ आर्थिक सहयोग से दूरी बनानी पड़ रही है और लोग कई देश उन पर ढेर सारी पाबंदियां लगाते हैं और उनको आतंकवाद को और टेरर फंडिंग को रोकने के लिए और टेररिस्ट ग्रुप्स पर कंट्रोल करने के दबाव बना रहे होते हैं, तो उस स्थिति में उन देशों से संपर्क साधना और अपने देश में टेरर फंडिंग पर रोक लगाना और बड़े आतंकी गुटों के नेताओं को पकड़ना, उन्हें जेल में डालना, ये सब भी एक बड़ी चिंता हो सकती है, बड़ी चुनौती हो सकती है, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान उस स्थिति में एक <clears throat> अंदरूनी परेशानी या मुश्किलें पैदा कर सकते हैं shahbaz sharif के सामने। तो कुल मिला के अंदरूनी राजनीति भी इस मिलीजुली सरकार में आपस में बहुत बेहतर हो जाए ऐसी आशा नहीं करनी चाहिए, लेकिन चूंकि अभी सब इमरान खान के खिलाफ लामबंद हैं, समय बहुत कम है, 90 दिन के भीतर फिलहाल ये खबर है कि ये चुनाव कराए जाने की पूरी भूमिका बनाई जा रही है। क्या इलेक्शन कमीशन तैयार होगा या इसके लिए फिर जुडिशरी को कोई निर्देश या आदेश जारी करना पड़ेगा, ये भी देखना होगा। और नई सरकार, मौजूदा सरकार किस तरीके से कॉप अप करती है इन सारे मामलों पर, इस पर भी नजर रहेगी। और साथ ही साथ जैसा कि खबर में हमने पहले बताया कि nawaz sharif जो फिलहाल लंदन में इलाज करा रहे हैं, उनके स्वदेश वापसी की भूमिका भी बनाई जा सकती है, लेकिन उसके लिए उनके खिलाफ लगाए गए केस या मुकदमे उनको हटाने पड़ेंगे, तभी उनकी स्वदेश वापसी हो सकती है। क्योंकि उनके स्वदेश वापसी नहीं हो सकती, ये इमरान खान बार-बार कहते थे कि जब तक वो प्रधानमंत्री रहेंगे वो गद्दारों को और देश का पैसा खा करके विदेशों में जमा करने वालों को देश में नहीं आने देंगे। क्या उस स्थिति में nawaz sharif वापस लौटते हैं? और अगर लौटते हैं तो इमरान खान जो आरोप लगाते रहे हैं वो सड़कों पर उतर करके क्या उसके खिलाफ माहौल बना सकते हैं, ये सब भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। बहरहाल जो सूरत हाल है वो ये है कि शरीफ प्रधानमंत्री बन गए हैं और प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्हें एक के बाद एक कड़े फैसले और जनता के हितों के संदर्भ में कुछ ऐसे अहम फैसले ले सक, लेने पड़ सकते हैं जिस पर कि उनकी नजरें होंगी। और अगर ऐसा वो ले सके या लेने की स्थिति में रहे तो सबसे बड़ी बात है कि जो आर्थिक सहयोग की दरकार है, क्या अमेरिका और चीन उसके लिए आगे आएंगे और क्या पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री भारत के खिलाफ जहर उगलेंगे या संवाद कायम करने की कोशिश करेंगे, ये भी एक बड़ी भूमिका और चुनौती है जो shahbaz sharif को बनानी पड़ सकती है और उसके लिए उन्हें मुश्किलों से दो चार होना पड़ सकता है। और अगर ये सब कुछ करने में वो सफल रहे तो इस मिलीजुली सरकार का एक बेहतर कार्यकाल हो सकता है जो बहुत छोटा होगा और उसी की देखरेख में नए चुनाव कराए जाएंगे। बहरहाल अब इमरान खान उन्मुक्त हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के सभी सदस्य जो है वो नेशनल असेंबली का बहिष्कार करने के बाद बाकायदा उन्होंने सामूहिक त्यागपत्र दे दिया है। तो तहरीक इंसाफ पार्टी के नेताओं में एकजुटता दिख रही है और अगर वो सड़कों पर उतरते हैं तो उनके साथ किस तरीके का राजनीतिक व्यवहार किया जाता है ये भी देखना दिलचस्प होगा। और उसके बाद आर्मी और आईएसआई की भूमिका वर्तमान सरकार और विपक्ष के सारे गतिविधियों के प्रति कैसी होती है यह भी देखना बेहद दिलचस्प होगा। कुल मिलाकर के क्या होगा पाकिस्तान में और क्या वहां पर राजनीतिक स्थिरता आएगी, एक बड़ा सवाल है। जो भी होगा हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन इसके लिए आपको देखते रहना होगा AB STAR NEWS, क्योंकि यहां पर खबरों और विश्लेषण का सिलसिला कभी नहीं थमता। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।